हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए सिलेबस। स्टूडेंट, आज हम जानेंगे सभी ग्रुप के लिए सिलेबस के बारे में जानेंगे स्टूडेंट, जो कि मेनली आपके दो ग्रुप हैं उत्तराखंड पॉलिटेक्निक में, एक तो इंजीनियरिंग ग्रुप और एक फार्मेसी ग्रुप। तो दोनों के लिए सिलेबस जानेंगे, कितना कितना परसेंट आपका एग्ज़ाम में मैथ से, साइंस से कितना कितना परसेंट आएगा, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और फिर आपको पढ़ना कैसे है ये भी हम इस वीडियो में स्टूडेंट डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट देखिए, उत्तराखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा के जो फॉर्म है स्टूडेंट वो अभी भरे जा रहे हैं। आप उनको अभी भी यूबीटीआर की साइट पर जाकर देखिए भर सकते हैं। जिन स्टूडेंट ने फॉर्म भर लिया है उनके दिमाग में देखिए क्वेश्चन है कि अब सिलेबस जो है वो हमें कैसे पता चलेगा, क्या सिलेबस होगा जो हमारे एग्ज़ाम में आएगा, एंट्रेंस एग्ज़ाम एग्ज़ाम में आएगा, वो आपके दिमाग में क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूँ, उत्तराखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए आपके लिए देखिए बहुत ही यहाँ पर इम्पॉर्टेंट यहाँ पर एक मौका है कि आप जो है एडमिशन ले पाएँ, अच्छे कॉलेज में आपको एडमिशन मिले जिससे आपको बाद में अच्छे से अच्छा प्लेसमेंट मिले। तो देखिए उत्तराखंड पॉलिटेक्निक से जुड़ा हुआ स्टूडेंट देखिए सबसे देखिए मैं आपको कहूँ सबसे अच्छा आपके लिए जो चैनल है वो TRISHAKTI ACADEMY ही है, जो आपको देखिए बिल्कुल तैयारी से लेकर और फाइनल एग्ज़ाम तक, जब आप डिप्लोमा के फाइनल एग्ज़ाम में होंगे तब तक आपके काम आएगा, वो हमारा चैनल है TRISHAKTI ACADEMY स्टूडेंट। तो चलिए आज सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए इंजीनियरिंग ग्रुप की बात कर लेते हैं। तो इंजीनियरिंग ग्रुप में देखिए ई ग्रुप होता है और इसमें देखिए कौन कौन सी ब्रांच आपकी आती है। देखिए सिविल इंजीनियरिंग, सिविल, मैकेनिकल, आपके यहाँ पर इलेक्ट्रिकल, ये दो मेन ब्रांच आती हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और स्टूडेंट यहाँ पर आपकी कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये ब्रांचेज स्टूडेंट यहाँ पर आती हैं इंजीनियरिंग ग्रुप में। तो स्टूडेंट देखिए सबके लिए कॉमन सिलेबस आएगा, सबके लिए कॉमन सिलेबस आएगा, क्योंकि देखिए स्टूडेंट पहले आप इंजीनियरिंग ग्रुप का एग्जाम निकालेंगे तब जाकर आप जो है अपने मनपसंद की ब्रांच भर पाएंगे। तो सबके लिए देखिए एक ही जो है जो है पेपर आएगा इंजीनियरिंग ग्रुप के लिए। तो उसमें स्टूडेंट मैं आपको बताऊं फिफ्टी परसेंट जो है मैथमेटिक्स रहेगी, फिफ्टी परसेंट मैथमेटिक्स रहेगी। उसका लेवल भी मैं आपको बता देता हूँ, नाइन्टी परसेंट जो लेवल रहेगा वो क्लास टेंथ का रहेगा, और जो कुछ टेन परसेंट के करीब जो लेवल रहेगा मैथ का वो आपके क्या रहेगा, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की मैथ का थोड़ा सा लेवल रहेगा स्टूडेंट, ये ध्यान रखिएगा, वो भी हम आपको अपने चैनल में कराएंगे। तो स्टूडेंट ऐसा नहीं है कि आप केवल दसवीं का मैथ पढ़ के और पेपर दे देंगे इंजीनियरिंग ग्रुप के, नहीं, थोड़ा ग्यारहवीं और बारहवीं के उन्हें कॉन्सेप्ट भी पता होने चाहिए, ट्रिग्नोमेट्री के, सेट के, लॉग के, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उन्हें पता होनी चाहिए, जो हम आपको बताएंगे स्टूडेंट। अब देखिए ये आप समझ गए, फिफ्टी परसेंट आपकी आती है मैथमेटिक्स, फिफ्टी परसेंट आपकी आती है मैथमेटिक्स।
पचास परसेंट। और स्टूडेंट पचासी परसेंट आपकी आती है यहाँ पर फिजिक्स और केमिस्ट्री, फिफ्टी परसेंट ही आपकी आती है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री। इसमें पच्चीस मार्क की फिजिक्स रहेगी, पच्चीस मार्क की केमिस्ट्री रहेगी। और इसका लेवल भी स्टूडेंट मैं आपको बताऊँ, इसका मैक्सिमम नाइन्टी नाइन परसेंट जो इसका लेवल रहेगा वो क्लास टेंथ से रहेगा, क्लास टेंथ से रहेगा इंजीनियरिंग ग्रुप के लिए। नाइन्टी नाइन परसेंट जो सिलेबस होगा वो क्लास टेंथ से होगा। एक दो क्वेश्चन थोड़ा हो सकते हैं ऊपर नीचे हों, क्लास इलेवन ट्वेल्थ से भी कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री ये तीनों जो हैं आते हैं आपके एग्ज़ाम में। और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वेटेज है दोनों का, ये मैं आपको बता चुका। फिफ्टी परसेंट आपका मैथ का वेटेज है और फिफ्टी परसेंट ही आपका किसका वेटेज है, फिजिक्स और केमिस्ट्री का। तो स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, आपको पढ़ना कहाँ से है, पढ़ना आपको सब हमारे चैनल से ही है। मॉक टेस्ट आपके लिए लेकर आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ है। अगर आपको कॉन्सेप्ट देखने हैं तो कॉन्सेप्ट की वीडियोज़ भी हमारे चैनल पर हैं, सभी कॉन्सेप्ट की वीडियोज़ भी हैं। आपके लिए प्रैक्टिस सेट हम लेकर आए हैं, इसकी पीडीएफ आपको डेली मिल जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पर TRISHAKTI ACADEMY पर। तो आप देखिए हमारे चैनल से डेली आप तैयारी कर सकते हैं। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और जो आपके सीनियर्स हैं जिन्होंने पिछले साल एडमिशन लिया था, जिन्होंने पिछले साल आपकी ही तरह तैयारी की थी, वो यहाँ से स्टूडेंट एक रैंक भी लेकर आए हैं। एक रैंक, दो रैंक, पाँच रैंक, दस रैंक, आप हमारी वो वीडियो देख सकते हैं स्टूडेंट, जिसमें स्टूडेंट ने अपनी रैंक बताई है एग्ज़ाम के बाद जब उनका रिजल्ट आया था। तो स्टूडेंट देखिए आप उनकी रैंक भी देख सकते हैं। फिर आप यहाँ पर देखिए फार्मेसी ग्रुप, फार्मेसी ग्रुप की स्टूडेंट देखिए फिजिक्स और केमिस्ट्री ये फिफ्टी परसेंट रहती है। और जो आपकी बायोलॉजी या मैथ, क्योंकि स्टूडेंट जो पीसीएम वाले स्टूडेंट है वो भी भरते हैं, पीसीएम वाले स्टूडेंट भी भर सकते हैं इसको। तो इसमें आपकी या फिफ्टी परसेंट आपकी मैथ रहेगी, वो आपकी ये जो लेवल है ये क्लास ट्वेल्थ की लेवल है स्टूडेंट, क्लास बारहवीं का लेवल है यहाँ पर, ना कि क्लास टेंथ का। मैथ और बायो में भी क्लास ट्वेल्थ का लेवल है यहाँ पर, दोनों में। कि अगर आप पीसीबी ग्रुप से हैं तो आपकी बायो आएगी फिफ्टी परसेंट, अगर आप मैथ ग्रुप से हैं, मैथ की अगर आपने ली है पीसीएम, तो आपके यहाँ पर क्या है फिफ्टी परसेंट मैथ आएगी, ध्यान रखिएगा। तो ये फार्मेसी के, फार्मेसी के लिए भी स्टूडेंट हम जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कराएँगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और स्टूडेंट देखिए तैयारी करने के लिए स्टूडेंट देखिए हमारी जी प्लेलिस्ट दो हज़ार इक्कीस बाईस, जी प्लेलिस्ट दो हज़ार बाईस है, JEEP PLAYLIST 2022 है। आप यहाँ पर विजिट करें स्टूडेंट। देखिए डेली आपके लिए मॉक टेस्ट आ रहे हैं, आपके स्क्रीन पर देखिए डेली आपके लिए मॉक टेस्ट आ रहे हैं। और जितने ही अभी आपकी काउंसलिंग कैसे होगी सब हम आपको बताएँगे, काउंसलिंग कैसे करनी है सब स्टूडेंट जितनी भी इन्फॉर्मेशन है सब हम आपको बताएँगे जी प्लेलिस्ट है, ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। इस पर आप जाइए, आप देख सकते हैं इस बार हम यूपी प्लस उत्तराखंड दोनों पॉलिटेक्निक को लेकर चल रहे हैं, क्योंकि दोनों का सिलेबस सेम आता है पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम में। तो यूपी प्लस उत्तराखंड दोनों के लिए बेनिफिट होगा इस बारी, ये ध्यान रखिएगा। तो आप वीडियो देख सकते हैं स्टूडेंट, और ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो देखिए, क्योंकि स्टूडेंट जो स्टूडेंट डेली और लगातार वीडियो देखते हैं वो ज़रूर सक्सेस करते हैं और उनकी अच्छी रैंक आती है, अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है और तीन साल बाद उन्हें अच्छी प्लेसमेंट भी ज़रूर मिलेगी कॉलेज से, ये ध्यान रखिएगा। तो जी प्लेलिस्ट 2022 में जाकर आप ये सभी वीडियोस देख सकते हैं और कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करें। आप हमें फॉलो कर सकते हैं TRISHAKTI ACADEMY फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर एज पर गिवन आईडी। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करें स्टूडेंट। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट्स।